पडोसी देश पाकिस्तान में आजाम चुनाव खत्म हो गए हैं और इसके बाद वहाँ वोटों की गिंती चल रही है कुल 272 में से 270 सीट पर चुनाव हुए हैं सीट संख्या 60 में उमीदवार के जेल जाने और 103 पर उमीदवार की खुदकुशी की वजह से वोटिंग नहीं हुई है चुनाव बैलेट पिप के जरिये हुए हैं और आम चुनाव के साथ विधान सभा के चुनाव भी हुए हैं पाकिस्तान में कुल करीब 10 करोर 60 लाख वोटर हैं जिन में 18 लाख हिंदू और 9000 से वोटर हैं पाकिस्तान चुनाव में नवाज शरीफ के जेल जाने के बाद अब मुकाबला उनके भाई शहबाद शरीफ पूर्व क्रिकेटर इमरान खान और बिलावल भुट्टो के बीच हैं चुनाव को लेकर जो सवे हुए उसमें पद की रेस में सबसे आगे इमरान खान दिखाई दिये हैं ओपिनियन पोल में शहबाद शरीफ के पार्टी को 27.5 फीस अदी इमरान खान को 28.25 फीस अदी और बिलावल भुट्टो को 16.5 फीस अदी समर्थन मिलता नजर आ रहा है ऐसी खबरे हैं कि इमरान खान को पाक सेना और भी स्पोट कर रहे हैं दर्श को आज की इस खबर में इतना इस खबर में आपकी क्या राय है हमें कोमेंट में जरूर बताए हम हर नरी और घटनाय को होचते रहते हैं तो हर खबर को जानने के लिए हमारे चनिल्स पिजी नियोज को करना ना झाल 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 झाल